ओके, तो सब लोगों को सबसे पहले गुड मॉर्निंग है। और मेरे भाई सब लोगों को मेरी वॉइस आ रही है, जल्दी से पहले मुझे बता दो। और आप सब लोगों का सबसे पहले स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मैं Kuldeep Mahendras तहे दिल से आप लोगों का स्वागत करता हूँ reasoning के दमदार सेशन में। और जल्दी से एक बार मुझे बता दो वॉइस वॉइस सब ओके है, कोई दिक्कत नहीं, सब बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे मेरे साथ कौन कौन लोग जुड़े हुए हैं एक बार देख लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरे साथ है कुणाल जी, उमा जी, विष्णु जी, कार्तिक साहब, नंदिता जी, अलमन साहब, अर्चना जी। चलो मेरे भाई सब लोगों को सबसे पहले गुड मॉर्निंग और बढ़िया तरीके से सब लोग जुड़ जाओ, ठीक है। और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, अगर आपको reasoning से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और Mahendras के किसी प्रोडक्ट पर टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए इस कूपन कोड का यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी वॉइस वगैरह सब लोगों को ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। और फटाफट से सब लोग तैयार हो धनाधन बैटिंग करने के लिए। यहाँ पे प्रतीक साहब भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। चलो ठीक है, आज के क्वेश्चन शुरू होंगे और अपनी स्पीड पकड़ते हैं बढ़िया से और क्वेश्चनों की शुरुआत करते हैं। तो यलगार हैं सब लोग तैयार? तो आगाज़ करते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को एज अ होमवर्क दिया था कल, तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या था। तो मेरे भाई आप लोगों को मैं एक बात बता दूं पहले, ये तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। आप लोगों को पहले मैं एक बात बता दूं, मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि कभी भी कभी भी आप लोगों का ये वाला फिगर आता है तीन लेयर तक, तीन लेयर तक, तो उसमें ध्यान रखिएगा एक फॉर्मूला बताया था टू एन माइनस फाइव, ठीक है ना। तीन लेयर तक सीधे सीधे यही लगा लो टू एन माइनस फाइव। तो एक बात सीधी सी, तो सबसे पहले इसमें यही लगाओ छः सात आठ नौ, तो टू एन माइनस फाइव मतलब नौ दूनी अठारह, अठारह में से पाँच गए तो कितने आए तेरह, तेरह तो सीधे सीधे हो गए तेरह, ये चौदह, ये पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, सत्रह दिख गए पूरी क्लास को। सत्रह के बाद अब ये वाला बन जाएगा अठारह और ये वाला बन जाएगा बाबू उन्नीस, तो अठारह और उन्नीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। Nineteen is the right answer, nineteen बन रहा है। क्लियर है बाबा? नाइनटीन बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। राधे राधे संदीप साहब, सब लोगों का जवाब बुरी तरह सही आया है। नाइनटीन बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पे गुड़िया जी, संदीप जी, गुड़िया कुमारी, सब लोगों का सही जवाब आया, बहुत बढ़िया। चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ये है आपका क्वेश्चन, इसका बनाएं आप लोग आंसर और थोड़ा स्पीड से चलते हैं, देखते हैं आंसर बनते हैं कि नहीं बनते। यहाँ पे रश्मि सोनी मैम, उदय जी, गुड़िया जी, संदीप जी, सब लोगों का जवाब ताबड़तोड़ आया है, बहुत बढ़िया। अब देखो क्वेश्चन बनते हैं नहीं बनते, थोड़ा स्पीड में चलेंगे आज अपन लोग भी फटाफट से। देखो बताओ क्या रहेगा। वाइल्ड को इक्कीस बोला है एग्जामिनर ने, और रोड का क्या होगा? तो जब भी एग्जामिनर कभी भी ऐसे दे तो सबसे पहले प्लेस वैल्यू देखो, तेईस नौ बारह चार। अब सबको जोड़ दूं तो इक्कीस तो बन नहीं सकता, क्योंकि अगर मान लो वैल्यू दस से छोटी होती, दस से छोटी होती तो सिंगल डिजिट अपन लोग सोचते, वैल्यू दस से छोटी तो है नहीं, है ना, तब अपन लोग सिंगल डिजिट सोचते कि सबको जोड़ दूं और सबको जोड़ के उसका सिंगल डिजिट कर दिया होगा, तो यानी कि सबको जोड़ा तो नहीं गया होगा इस तरह। तो अब एक काम ही हो सकता है सबको डायरेक्ट जोड़ा गया हो, दो और तीन पाँच नौ, दो और एक तीन, ऐसे तो जोड़ा सकता है ना, सबका ऐड करके उसका सिंगल डिजिट नहीं हो सकता, लेकिन क्या पता सबका सिंगल डिजिट ही जोड़ा गया हो। तो यहाँ पे चार, सबको जोड़ दो, नौ नौ अठारह और तीन इक्कीस, लॉजिक बैठ गया। सेम कंडीशन रोड पे लगाओ, आर ओ ए डी, तो यहाँ पे अठारह नौ एक चार, तो आठ और एक का हो जाएगा नौ, नौ का नौ ही रहेगा, एक का एक ही रहेगा और चार का चार, सबको जोड़ दो, है ना, आठ और एक नौ, अच्छा इसकी पंद्रह होती है, पाँच और एक छः हो जाएगा, ठीक है, पाँच और एक छः हो जाएगा, सबको जोड़ दो तो कितना हो जाएगा बीस, बिल्कुल सही जवाब है, नौ और एक दस और छः और चार बीस, twenty is the right answer, twenty आ रहा है, पूरी क्लास का आ चुका है। मणिपाल जी गुड मॉर्निंग, इसका लॉजिक सोचो, बहुत बढ़िया सीरीज आपके सामने। यहाँ पे सचिन जी, गुड़िया कुमारी जी, विष्णु जी, नंदिता जी, बहुत बढ़िया, सब लोगों का जवाब आया है। उमेश साहब का जवाब आ गया, अनिरुद्ध जी का जवाब आ गया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल यहाँ पे सब लोगों का जवाब आ रहा है ताबड़तोड़, वेरी गुड। इसका जवाब मुझे बता दो भाई, इसका लॉजिक क्या है? गुड मॉर्निंग, चलो तेईस अट्ठाईस अड़तीस उनचास सिक्सटी टू, आगे क्या आएगा? यहाँ पे अंतर पकड़ो पाँच का है, यहाँ पे अंतर पकड़ो दस का है, यहाँ पे अंतर पकड़ो कितने का है ग्यारह का है, यहाँ पे अंतर पकड़ो कितने का है तेरह का है, यहाँ पे कितने का आएगा? सर यही वाला डिफरेंस क्यों लिया है एग्जामिनर ने? मेरे भाई कुछ नया सिखा रहा हूँ, कुछ नया सिखा रहा हूँ, ध्यान रखना। नया क्या है, यहाँ पे जो पाँच है वो इन दोनों का टोटल है, देखो दिखा, दो और तीन पाँच, यानी कि जो दस है वो इन दोनों का टोटल है, आठ और दो दस। यहाँ पे जो ग्यारह है इन दोनों का टोटल है, आठ और तीन ग्यारह। यहाँ पे जो उनचास है वो तेरह है, ये इन दोनों का टोटल है, नौ और चार तेरह। तो यहाँ पे जो अंतर आ रहा होगा इन दोनों का टोटल आ रहा होगा, मतलब आठ का अंतर आ रहा होगा। तो सही जवाब हो जाएगा आठ जोड़ दो बहत्तर, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सेवन दो सॉरी सत्तर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि बासठ में दो जोड़ोगे सत्तर हो जाएगा। Seventy two is the right answer, sorry seventy is the right answer, सत्तर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है मेरे भाई? सत्तर होगा, सतहत्तर नहीं उमेश साहब, सेवेंटी नाइन नहीं होगा, सत्तर होगा बेटा। चलो इसका जवाब बताओ, इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं? देखो जो लोग लगातार सेशन में रहते हैं उन लोगों को ये क्वेश्चन देखते ही बनना है, अब देखते ही बना पा रहे हो या नहीं ये वाली बात होगी। अब देखो देखते ही बन रहा है या नहीं भी ये वाली बात होगी। यहाँ पे अनिरुद्ध जी, संदीप जी, उदय जी, दिनाश, दिन, दानिश अली, उदय सरकार, सब लोगों का जवाब सही आया है, बहुत बढ़िया। चलो अभी अभी सर ने क्या सिखाया था, अभी अभी सर ने एक बात बोली थी कि जितना भी हो सबका एक काम ही होता है, जो भी तीन लेयर तक होता है, इसमें ये वाला पैटर्न अपना चल जाता है, टू एन माइनस फाइव, तो सोलह दूनी बत्तीस माइनस पाँच, बत्तीस में से पाँच गए तो कितने आ गए सत्ताईस, अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस, तैंतीस लिख गए। तैंतीस के बाद ये एक बन जाएगा थर्टी फोर और ये एक बन जाएगा थर्टी फाइव, पैंतीस है, पैंतीस बिल्कुल सही जवाब है, thirty five is the right answer, ठीक है, पैंतीस बन रहे हैं। छत्तीस कहाँ से दिख रहे हैं इसको, पैंतीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, पैंतीस है मेरा, ठीक है। चलो इसका बताओ, इसका क्या आएगा, नेफ्यू बॉय हॉनेस्ट, छत्तीस वालों का जवाब पूरी तरह गलत हो गया, पैंतीस वालों का जवाब सही है। रश्मि सोनी जी, गुड़िया जी, गलत जवाब हो चुका है। ठीक है, प्रीत साहब गड़बड़ हो गया, पैंतीस आ रहा है, अड़तीस आ रहा है ये लोग, कार्तिक राज जी का। ए गजब के लोग हो तुम लोग। इसका बताओ, भतीजा लड़का ईमानदार, सारे जो भी नेफ्यू हैं वो लड़के होंगे ही होंगे, और कुछ नेफ्यू ऑनेस्ट भी होंगे, तो यहाँ पर सही जवाब सी हो जाएगा, C is the right answer, C बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका बताएं, इसका क्या होगा, इसका जवाब यहाँ पे क्या बनेगा मेरे भाई बताओ, इसका ऑर्डर यहाँ पे क्या होगा? छत्तीस बी को प्लस बोला है, तेरह सी को माइनस बोला है, सात डी को इंटू बोला है, ए को और सात के बाद आठ, अच्छा ए मतलब क्या है डिवाइड, दो, बी मतलब प्लस चौदह, सॉल्व करो इसे, आठ से दो जाएगा चार जाएगा, माइनस तेरह प्लस छत्तीस प्लस चौदह, सात चौक अट्ठाईस प्लस चौदह प्लस तेरह छत्तीस, तो यहाँ पे मैं कर दूं तो छत्तीस प्लस सत्ताईस माइनस अट्ठाईस आ रहा है, तो ये प्लस का एक है और ये माइनस का एक ज़्यादा है, माइनस का एक ज़्यादा है मतलब इसमें से एक घटा दो, पैंतीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, thirty five is the right answer, thirty five बिल्कुल सही जवाब होगा। सी वाला क्यों होगा, फोर्टी सिक्स क्यों होगा, पहले डिवाइड होता है ना, पहले डिवाइड करोगे ना बेटा, फिर पैंतीस बिल्कुल सही जवाब होगा, छियालीस नहीं होगा बेटा। इसका जवाब सोच के मुझे बताओ इसका क्या मतलब है। पहले आप इस क्वेश्चन को पढ़ो, एग्जामिनर ने आपको यहाँ पे चार डिब्बे दिए हैं, सत्तर, पचास, तीस और नब्बे, और ऐसा वो कॉम्बिनेशन पूछ रहा है जिस कॉम्बिनेशन से डिब्बा नहीं बन सकता, मतलब कौन कौन सा कॉम्बिनेशन फ्रेम हो सकता है, कौन सा कौन सा कॉम्बिनेशन बन सकता है और किस कॉम्बिनेशन से आंसर नहीं आ सकता, आपको वो जवाब ढूंढना है कि किस कॉम्बिनेशन से आंसर नहीं आएगा। बताएं, अभी तक किसी का कोई जवाब नहीं आया इस क्वेश्चन में। आपको तीन कॉम्बिनेशन, मतलब यहाँ पे कौन कौन से कॉम्बिनेशन पॉसिबल हो सकते हैं, क्या 220 का कॉम्बिनेशन बन सकता है, क्या 210 का बन सकता है, क्या 240 का बन सकता है, 170 का बन सकता है, कौन सा कॉम्बिनेशन नहीं बन सकता वो बताओ। देखो इधर, अगर मैं 70, 30, 50 और 90 इन सबको जोड़ूं तो कितना बनेगा, 10, 50, 90 और 240, 240 का कॉम्बिनेशन बन सकता है, ठीक है, 240 का कॉम्बिनेशन इन सबसे बन सकता है, ठीक है, ओके। क्या 210 बन सकता है, क्या 170 बन सकता है? चलो देखते हैं। 90 में अगर मैं 50 और 30 जोड़ूं, क्योंकि वैल्यू थोड़ी छोटी है, 90 और 50 140 और 30 170, ठीक है, 170 भी बन रहा है। अब 210 220 सोचते हो कि ये दोनों नंबर आसपास के हैं, 10 का अंतर है बस, ठीक है, कौन सा बन रहा है, तो 90, 70 और 50 बड़ी वैल्यू पकड़ी, तो 90 और 50 140 और 70 210, 210 तो बन रहा है, लेकिन 220 का कॉम्बिनेशन नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 40 होता तभी 210 बन सकता था, लेकिन यहाँ पे तो 50 दे रखा है, तो यानी कि सही जवाब क्या हो जाएगा आप लोगों का, 220 का कॉम्बिनेशन नहीं बन सकता, बाकी सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, ठीक है ना। 220 का कॉम्बिनेशन नहीं बन सकता, 170 नहीं होगा बेटा, 220 होगा।
इसका जवाब बताएँ, दीवार की घड़ी, चित्र, फोटो फ्रेम, गलीचा, क्या अलग हो जाएगा? ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सब लोगों का सही जवाब आ रहा है, बहुत बढ़िया। दीवार की घड़ी, चित्र, फोटो फ्रेम, गलीचा, क्या अलग है बताएँ? दीवार की घड़ी, फोटो फ्रेम, वो चित्र, फोटो फ्रेम, गलीचा, क्या अलग होगा? गलीचा इज द राइट आंसर, गलीचा अलग हो जाएगा क्योंकि ये सभी दीवार पे टांगे जाते हैं, ये सभी दीवार पे टांगे जाते हैं, ये दीवार पे नहीं लगाया जाता, ठीक है ना। ये इसका मतलब है कारपेट जो बिछाया जाता है। इसका बताएं, आयरलैंड, डबलिन, इटली क्या? यहाँ पे विष्णु गुप्ता, प्रीति, मलिका, सचिन, गुड़िया शर्मा, बहुत सही जवाब आ रहा है, carpet is the right answer. Ireland की कैपिटल डर्बिन है, इटली की क्या है तो रोम होगी, याद रखिएगा रोम होती है। इसका जवाब बताएं, इसका क्या होगा? एयर होस्टेस जैसे फ्लाइट में जाती है उसी तरह से कौन कहां पर? एयर होस्टेस जैसे फ्लाइट में जाती है तो उसी तरह से कौन कहां पर बताएं? जैसे एयर होस्टेस फ्लाइट में जाती है उसी तरह से कौन कहां पर जाता है, तो उसी तरह से टीचर कहाँ जाता है? कॉलेज जाता है। डॉक्टर नर्स में नहीं जाता, एक्सीडेंट ट्रक में नहीं जाता, अभिनेता रोल में नहीं जाता, वो पिक्चर में जाता है, ठीक है ना। तो D is the right answer, D सही जवाब हो जाएगा। इसका जवाब बताएं, इसमें से कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है? इससे कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है ये बताएं, इससे कौन सा वर्ड बन सकता है? Can be, which word can be frame, कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है बताओ। अब देखते हैं इधर, सबसे पहले ऐसा देखा करो जिसकी स्पेलिंग अलग हो, तो यहां पे डी और आई तो साफ साफ दिख रहा है, एस भी है, ए भी है, ओ नहीं है, लेकिन सर ये तो बन नहीं सकता, ये गलत हो गया, ठीक है। ओ तो है ही नहीं, ओ तो है ही नहीं, तो ओ यानी कि इन तीनों में ही ओ आ रहा है, तो बी वाला बन सकता है बस, बाकी कोई नहीं बन सकता, किसी में भी ओ नहीं है। इसका बताएं, इसका लॉजिक क्या है, इसका बताओ। देखो कौन टाइमिंग के साथ सोच सकता है, ये वाली बात होती है सिर्फ। सोचने को तो दुनिया सोच लेगी लॉजिक, आपको जल्दी से जल्दी लॉजिक सोचना है, सिर्फ इतनी सी बात है। यहाँ पे प्रीत जी, दिव्यांशी, बबली जी, रश्मि सोनी मैम, कार्तिक जी, उमेश जी, जिया जी, प्रतीक साहब, सब लोगों का जवाब आ रहा है, सचिन जी का भी आ रहा है, बहुत बढ़िया। अब देखो कौन जल्दी सोचता है, ये तेरह का स्क्वायर है, ये अठारह का स्क्वायर है, तो सीधा सीधा दिख रहा है, आठ और पाँच को जोड़ दो तेरह हो जाएगा, बारह और छः को जोड़ दो तो अठारह हो जाएगा, दस और सात को जोड़ दो सत्रह हो जाएगा, सत्रह का स्क्वायर टू एट नाइन होता है, two eighty nine is the right answer. ठीक है मेरे भाई, इसका बताओ इसका क्या होगा। यहाँ पे गुड़िया जी, विशाल जी, रश्मि सोनी मैम, उदय जी, सब लोगों का जवाब आया, बहुत बढ़िया। अब इसका लॉजिक सोचो, अब इस क्वेश्चन को देखो और सोचो इसका लॉजिक क्या होगा, क्या बनेगा, इसका लॉजिक क्या है। पंद्रह छः एक सौ ग्यारह, अठारह सात एक सौ इक्यावन, तेईस तेईस क्या, अब देखो पंद्रह और छः से एक सौ ग्यारह बना। अब आपको इन दोनों से कैसे भी करके एक सौ ग्यारह तक पहुंचना है। सोचते हैं क्या मैं स्क्वायर पे ले जाऊं, स्क्वायर पे ले जाओगे दो सौ पच्चीस होगा और छः का स्क्वायर छत्तीस होगा। अगर आप माइनस भी करोगे तो बहुत ज़्यादा अंतर एक सौ ग्यारह तक नहीं पहुंच सकते। तो कुछ और सोचो, है ना, आप कुछ और सोचो क्योंकि एक सौ ग्यारह तक तो पहुंच नहीं सकते आप। तो अब मेरे भाई अगर मैं इन दोनों का गुणा कर दूं, पंद्रह का छः से गुणा कर दूं तो कितना हो जाएगा नब्बे। एक सौ ग्यारह बनाने के लिए अब कितना चाहिए, इक्कीस और चाहिए। तो मैं पंद्रह और छः को जोड़ दूं तो इक्कीस आ जाएगा, मतलब एक बार गुणा है, एक बार इंटू है, एक बार इंटू है, एक बार एडिशन है, तो कितना आ गया, ट्रिपल वन आ गया। सेम कंडीशन यहाँ पे लगाओ, तेईस और तेईस का गुणा कर दो, कितना होता है पाँच सौ उनतीस। तेईस और तेईस को जोड़ दो, कितना होता है फोर्टी सिक्स, कितना आएगा पाँच सात पाँच is the right answer, पाँच सौ पचहत्तर आएगा, बिल्कुल सही जवाब है। बी आएगा, बिल्कुल गुड़िया जी का सही जवाब आया, सब लोगों का सही जवाब आया, B is the right answer. इसका जवाब बताएं, इसमें कितनी लाइन्स हैं, इसमें कितनी लाइन होंगी बताएं, इसमें कितनी लाइन होंगी बताओ, इसमें नंबर ऑफ लाइन बताओ कितनी होंगी मेरे भाई, नंबर ऑफ लाइन इसमें कितनी है गिनो। देखो इन फिगर्स को आप लोग बार बार करके, बार बार प्रैक्टिस करके अच्छे से दिमाग में बसा लो, पेपर इन्हीं में से आता है। तो मेरे भाई एक ले ली, दो ले ली, तीन ले ली, तीन लाइन हो गई। फिर ये चार लाइन, पांच, पहले देखो लेटी लेटी वाली गिन ली आपने तीन, लेटी लेटी वाली तीन गिन ली, अब खड़ी खड़ी वाली गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तीन और तीन छः और तीन नौ, तो नौ और तीन बारह तो सूखा सूखा हो गया, बारह तो सूखा सूखा हो गया। बारह के बाद ये हुआ तेरह, ये हुआ चौदह, ये हुआ पंद्रह, ये हुआ सोलह, ये हुआ सत्रह, मतलब कितनी है एक दो तीन चार पाँच, पाँच और सत्रह। अब पाँच इधर है तो पाँच इधर ही होंगी, देखो गिन लो, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच और, तो बाईस बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, twenty two is the right answer, twenty two आ जाएगा। सीधे सीधे गिना करो, सीधे सीधे, ठीक है ना। बताओ सात्रे इंडिया से रिलेटेड है तो कौन किससे, सात्रे अगर इंडिया से रिलेटेड है तो कौन किससे बताएं। यहां पे सब लोगों का जवाब ट्वेंटी टू आ गया है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सात्रे अगर इंडिया से रिलेटेड है तो कौन किससे, जल्दी से बताओ। सात्रे अगर इंडिया से रिलेटेड है तो कौन किससे। देखो सात्रे इंडिया का क्या है, ये इंडिया का डांस है, ये इंडिया का डांस है, इसको ध्यान रखिएगा। इसी तरह से बैलेट जो है वो रूस का डांस होता है, एक बार देख लो इमेज भी। ये सात्रे है, ये इंडिया का डांस है, ये बैलेट डांस होता है, ये किसका डांस है, रूस का, इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। इसका बनाए, इसका क्या बनेगा मेरे भाई, इसका क्या बनेगा, इसका बताओ, इसका लॉजिक क्या है, कौन आंसर कर रहा है, इसका लॉजिक क्या है? यहाँ पे उमेश जी, कार्तिक जी, गुड़िया जी, संतोष जी, सब लोगों का जवाब आया। इसका लॉजिक सोचो, इसका क्या होगा? कोई जवाब नहीं किसी का। देखो कुछ नहीं है, एक और एक को जोड़ दिया दो बन गया, एक और दो को जोड़ दिया तीन बन गया, तीन और एक को जोड़ दिया चार बन गया, सही है। सेम कंडीशन, दो और चार को जोड़ दिया छः बन गया, दो और तीन को जोड़ दिया पाँच बन गया, आठ और पाँच को जोड़ दिया तीन बन गया, तीन और एक को जोड़ दो चार बनेगा, चार और तीन को जोड़ो सात बनेगा, पाँच और चार को जोड़ो नौ बनेगा। Four seven nine is the right answer, ठीक है। चलो अगला बताओ मेरे भाई, दक्षिण कोरिया का जो है वो सबेरियन बाघ है, तो कौन कहाँ का? ये इसका नेशनल एनिमल है। दक्षिण कोरिया का नेशनल एनिमल सबेरियन बाघ है, तो कौन कहाँ का नेशनल एनिमल है? दक्षिण कोरिया का नेशनल एनिमल जो है वो सबेरियन बाघ है, तो कौन कहाँ का है? तो कौन कहाँ का है? थाईलैंड का क्या है? हाथी है। थाईलैंड का क्या होगा? हाथी। D is the right answer, Thailand का हाथी हो जाएगा। डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? अगला बताएँ, इसमें अलग क्या होगा? इसमें अलग क्या होगा बताओ? इसमें यहाँ पे अलग क्या होगा? H Q T Z, H की प्लेस वैल्यू आठ, क्यू की प्लेस वैल्यू सत्रह, टी की प्लेस वैल्यू बीस, जेड की प्लेस वैल्यू छब्बीस। ये क्या है? ये, अ, सर ये इवन नंबर है, ये भी इवन नंबर है, ये भी इवन नंबर है, ये इवन नंबर नहीं है। सत्रह बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सेवनटीन मतलब Q is the right answer. Clear है मेरे भाई? बहुत सही जवाब सब लोगों का। बताओ नाइन्टी फाइव से इकसठ बना है, नाइन्टी टू से क्या बनेगा? नाइन्टी फाइव से इकसठ बना है, नाइन्टी टू से क्या बनेगा बताओ? नाइन्टी फाइव से इकसठ बनाए, नाइन्टी टू से क्या बनेगा? सोचो जल्दी से। यहाँ पे संदीप जी, प्रीति जी, सब लोगों का जवाब सही आया है। अब 95 से इकसठ बनने का मतलब है कितने का अंतर है? 34 का अंतर है। तो 94 में 34 का, नाइन्टी टू में 34 का अंतर करूंगा तो सर नहीं जा रहा है ना, क्योंकि आठ में से अगर मैं तीन माइनस करूं तो 58 होता दिखेगा, 58 तो ऑप्शन में है नहीं, तो कुछ और लॉजिक है, सोचो अब क्या लॉजिक हो गया यार। तो मेरे भाई कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है। नौ और पाँच का आधा कर दो चार, चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, और सामने वाले ने उसे उल्टा लिख दिया है, कितना हो जाएगा इकसठ। नौ और दो का अंतर कर दो कितना होता है सात, सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, उल्टा लिख दो, ninety four is the right answer, ninety four सही जवाब हो जाएगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो यहाँ पे सही जवाब होगा ninety four is the right answer. चलो इसका जवाब बताएं, इसमें कितने ट्राइंगल्स, वो इसमें कितने रेक्टेंगल होंगे रे भाई? रेक्टेंगल बताने हैं, रेक्टेंगल कितने होंगे बताओ जल्दी से, नंबर ऑफ रेक्टेंगल कितने होने वाले हैं इसमें यहाँ पे नंबर ऑफ रेक्टेंगल कितने होंगे बताएं। यहाँ पे G R G, Rashmi Soni ma'am, Manipal ji, सब लोगों का जवाब आ गया। देखो नंबर ऑफ रेक्टेंगल में आप लोगों को मैंने कई कई बार एक चीज़ सिखाई है यार, ये चीज़ कई कई बार आती है, आप लोगों को अच्छी तरह पता है रेक्टेंगल कैसे काउंट करते हो। रेक्टेंगल काउंट करने का तरीका होता है सबको जोड़ दो, एक साइड की लेयर जोड़ो, उसका गुणा करो दूसरी साइड के लेयर के एडिशन से, ठीक है। तो यहाँ पे दस और यहाँ पे तीन, तो तीस हो जाएगा। अब मान लो अगर मैं इस साइड में कोई एडिशन लाइन ही ना दूँ तो सबको जोड़ दोगे, सीधी सी बात है, फिर तो सबको जोड़ोगे बस। तो सेम कंडीशन, एक और दो यहाँ पे कितने होंगे तीन, एक और दो यहाँ पे कितने होंगे तीन, एक और दो यहाँ पे कितने होंगे तीन, और एक और दो यहाँ पे भी कितने होंगे तीन, तीन और तीन छः और तीन नौ और तीन बारह, बारह हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे बताओ, ये समझ में आया? सबको जोड़ दोगे, ये तो तरीका है। तो अब बारह ही हो गए, बारह, बारह के बाद एक यहाँ से यहाँ तक का एक, और फिर एक इसके आगे तक का दो। सेम कंडीशन हर जगह यही दिखेगी, एक यहाँ तक का, एक यहाँ तक का दो, एक यहाँ तक का और एक यहाँ तक का दो, एक यहाँ तक का और एक यहाँ तक का दो। तो दो और दो चार और दो छः और दो आठ, आठ और हो गए बीस, और एक पूरा बड़ा वाला। टोटल कितने हैं ट्वेंटी वन है, इक्कीस बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, इक्कीस इज द राइट आंसर, इक्कीस होगा, कोई बात नहीं है भाई जी, इक्कीस होगा। इसका बताएं ऑर्डर रैंकिंग का एक छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने, ऑर्डर रैंकिंग का एक छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने, इसका जवाब बताएं, इसका जवाब यहाँ पे क्या होगा। ऑर्डर रैंकिंग का एक छोटा सा क्वेश्चन है आपके सामने, इसका बताओ क्या होगा मेरे भाई, इसका जवाब यहाँ पे क्या बनने वाला है। ऑर्डर रैंकिंग का एक क्वेश्चन यहाँ पे, इसका जवाब यहाँ पे क्या बनेगा मेरे भाई। देखो fourteen from the right in a forty boys, तो आप लोगों को पता है ये वाले फॉर्मूले मैंने सिखाए भी थे, ये टोटल निकालने के लिए होता है, ये लेफ्ट निकालने के लिए होता है, फॉर्मूला यही है, चाहो तो उसमें रख दो, चाहो तो इसमें रख दो, और ये राइट निकालने के लिए होता है। अब एक ही पर्सन आता है तो ये फॉर्मूले हो गए, तो यानी कि अगर मैं बात कर रहा हूँ लेफ्ट से तो कितनी होगी लेफ्ट से, चालीस माइनस फोर्टीन प्लस वन, ठीक है, तो चालीस में से चौदह घटा दो, छब्बीस और एक सत्ताईस द राइट आंसर, ट्वेंटी सेवन सही जवाब हो जाएगा, twenty seven is the right answer. Clear है मेरे भाई सब लोगों को? बहुत बढ़िया। इसका फिगर को कंप्लीट कर दो जल्दी से, क्या होगा मेरे भाई जल्दी से बता दो, इस फिगर का कंप्लीटेशन क्या होगा बताएं जल्दी से।
इस फिगर को कंप्लीट करके दे दो। इस फिगर का कंप्लीटेशन क्या बनेगा? गुड मॉर्निंग जी। चलो इस फिगर को कंप्लीट करते हैं। ये दो लाइनें ऊपर आएंगी, ठीक है, ये दोनों तो सूखा सूखा गया। इन दो लाइनों के बाद ये वाला सर्कल आएगा और कोई भी लाइन इन लाइनों को पार नहीं कर रही बीच में से, तो बीच में से तो कोई पार नहीं कर रही, तो ये भी गया। केवल तीन लाइन तक ही रह रहा है हर किसी में, तो A is the right answer, पहला वाला बनेगा, बस पहला वाला बनेगा। इसमें बताएं, इसमें क्या ऑर्डर होगा मेरे भाई, इसमें क्या ऑर्डर होगा? डाइस का जवाब क्या होगा? डाइस लगभग लगभग लोगों ने पढ़ रखा है, मैंने कई लोगों को बैच में ही पढ़ाया है। यहाँ पे प्रीति जी, गुड़िया जी, अनु जी, सब लोगों का जवाब आ रहा है। देखो डाइस में अगर किसी को नहीं पता तो मैं बहुत ध्यान से समझा रहा हूँ, उसको समझना। डाइस में कभी भी अपोजिट फेस जुड़े हुए नहीं होते, इसको हमेशा याद रखना। पासे में कभी अपोजिट फेस जुड़े हुए नहीं होते। आप एक बताओ, जो टॉप पे चीज़ है, एक बात बताओ, डाइस में जो भी चीज़ टॉप पे है उसके जो भी बॉटम में आएगा वो कभी टॉप के किसी भी साइड से जुड़ा हुआ नहीं होगा। तो डासे में कभी अपोजिट फेस जुड़े हुए नहीं होते, तो इसलिए हमेशा याद रखना एक एक के गैप पे जाती है जात। मतलब छः के अपोजिट में क्या आ रहा होगा तीन, चार के अपोजिट में क्या आ रहा होगा पाँच, और एक के अपोजिट में क्या आ रहा होगा मेरे भाई दो। तो आप लोगों से एग्जाम ने पूछा है तीन के अपोजिट में क्या आएगा, तो तीन के अपोजिट में क्या आएगा छः आएगा। इसको ध्यान से बहुत आसानी से आप बता सकते हो, six is the right answer. Clear है? इसमें बताएं इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं, इसमें कितने ट्राइंगल्स होंगे बताएं, नंबर ऑफ ट्राइंगल बताने हैं, इसमें कितने होने वाले हैं, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने बन रहे हैं बताओ मेरे भाई, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने होंगे, यहाँ पे नंबर ऑफ ट्राइंगल बताने हैं कितने होंगे। बिल्कुल प्रशांत साहब, देखो सबसे पहले आप लोगों को एक बेसिक बात बताएं, एक डिब्बे में कितने होते हैं, एक डिब्बे में होते हैं चार, उसका दुगना आठ, जो भी हाईएस्ट वैल्यू है उसका दुगना कर दो, तो एक दो तीन चार आठ इसमें हो जाएंगे, एक दो तीन चार आठ ही इसमें हो जाएंगे, मतलब सोलह, ठीक है ना। सूखा सूखा सोलह दिख गया। सोलह के बाद अपन को दिखा सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस तो ऐसा है जो पूरी तरह से दिख रहा है सूखा सूखा। चलो अब देखते हैं अब बाकी के क्या क्या दिख रहे हैं। बाकी के अगर मैं बात करूं तो एक ऊपर की तरफ ये वाला बन जाएगा बीस और एक नीचे की तरफ ये बन जाएगा इक्कीस। तो पूरी क्लास को इक्कीस दिख गए होंगे आई होप सो। और एक पूरा बड़ा, एक पूरा बड़ा कितने हो गए बाईस, तो पूरी क्लास को बाईस दिख गए होंगे आई होप, दिक्कत नहीं होगी। आठ इसमें, आठ इसमें, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, एक ये, एक ये, उन्नीस, बीस, इक्कीस और एक पूरा बड़ा बाईस। बाईस के बाद जो रह जाता है, जो रह जाता है वो कौन सा रह जाता है उसको देख लेते हैं, जो मैं बता देता हूँ जो रह जाता है जनरल वे में। बाईस के बाद बच्चा ये वाला नहीं गिनता, ये तेईस है, बाईस के बाद बच्चा ये वाला नहीं गिन, तेईस के बाद ये नहीं गिनता, ये चौबीस है, तो ये दो रह जाते हैं। तो अगर ऊपर चौबीस है तो नीचे भी कितने होंगे, चौबीस ही होंगे, तो टोटल कितने हो जाएँगे, forty eight is the right answer. अड़तालीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अड़तालीस है बाबू, चौवालीस नहीं है, अड़तालीस होगा, अड़तालीस द राइट आंसर। इसमें बताएँ कितने आएँगे, ध्यान रखना है इस फिगर का, तो देखते ही आंसर रट लो कि भैया इस फिगर में देखते ही अड़तालीस होगा, बात खत्म अपनी। तो इस फिगर का देखते ही दिमाग में रट लो कि इस फिगर में देखते ही अड़तालीस बोल दोगे आप लोग, खत्म कहानी। ठीक है, इसमें बताएँ क्या होएगा, सोलह दो सौ दस चौदह, इसका क्या आएगा, बिल्कुल बिल्कुल। अब देखो यहां पे दो सौ दस है, ये सोलह और चौदह के बीच में स्टैंड करता है, सोलह और चौदह के बीच में स्टैंड करता है क्या, दो सौ दस, बताओ हाँ या ना। सोलह और चौदह के बीच में आता है, क्या आता है, पंद्रह, है ना, पंद्रह आता है। पंद्रह का स्क्वायर माइनस पंद्रह है, अगर लॉजिकल स्क्वायर याद होंगे तो सीधे सीधे बन जाएगा। पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, उसमें से पंद्रह घटा दिया दो सौ दस बन गया। बहुत आसान सा क्वेश्चन था, सबसे बढ़िया यही था। तो सेम कंडीशन बारह और दस के बीच में क्या आता है, ग्यारह, ग्यारह के स्क्वायर में से बाबू ग्यारह घटा दो, तो एक सौ इक्कीस में से ग्यारह घटा दो कितना आ जाएगा, एक सौ दस, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। One one zero is the right answer, ठीक है ना, one one zero is the right answer, one one zero आएगा। क्लियर है मेरी वॉइस सत्यम साहब? I hope so मेरी वॉइस यहाँ पे क्लियर होगी। One one zero is the right answer, एक सौ बीस नहीं होगा, एक सौ दस होगा। गुड मॉर्निंग सत्यम साहब, ठीक है ना। चलो अगला देखते हैं, इसका बताओ इसका क्या होगा। एक चार से पंद्रह बना, आठ दो से साठ बना, छह तीन से सत्ताईस बना, नौ और सात से क्या बनेगा, नौ और सात से क्या बनेगा, जल्दी से बताओ सोच के, क्या लग रहा है लॉजिक क्या है, क्या लग रहा है? अब सोचो, दिमाग लगाओ, सर पंद्रह कैसे बना सकते हो? आपको क्या करना होता है, आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं यही तो करना है, इन दोनों से पंद्रह बनाना है, ठीक है ना। आपको करना क्या होता है, इन दोनों से पंद्रह बनाना है, यही तो करना होगा, बोलो हाँ या ना। तो इन दोनों से पंद्रह बनाओ, कैसे बनाओगे? अगर मैं पांच का गुणा तीन से कर दूं तो पांच तिया पंद्रह बन जाएगा, तो एक और चार को एक बार जोड़ दिया तो पांच हो गया, उसका एक और चार का अंतर निकाल दिया और तीन हो गया, तो पंद्रह आ गया कि नहीं आ गया? अगर किसी को नहीं समझ में आया तो समझो, आठ और दो को जोड़ दो दस हो जाएगा, आठ और दो का अंतर कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा, गुणा कर दो साठ आ गया। सेम कंडीशन नौ और सात को जोड़ दो सोलह, गुणा कर दो, नौ और सात का अंतर निकालो दो, बत्तीस बिल्कुल सही जवाब है, सोलह दूनी बत्तीस, thirty two is the right answer, बत्तीस पूरी तरह सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है मेरे भाई? अगला देखते हैं, इससे बताएं इस सीरीज का जवाब यहाँ पे क्या होगा। बिल्कुल बीइंग सोशल साहब सही पहचाने आप। देखो आप अपने क्वेश्चंस वगैरह बोलो, पूछो, काम हो जाएगा। इसका लॉजिक क्या है? गुड मॉर्निंग अजय जी, इसका लॉजिक सोचो मेरे भाई।
देखो यहाँ पे सीरीज घट गई, छप्पन का आधा हो गया, हमने कहा सही बात। यहाँ पे अट्ठाईस का तीन गुना हो गया, फिर यहाँ पे आधा हो गया, फिर यहाँ पे तीन गुना हो गया, चार तिया बारह, दो तिया छः, तो एक बार गुणा हो रहा है, एक बार डिवाइड हो रहा है, तो एक सौ छब्बीस का आधा कर दो। अब एक सौ छब्बीस का तिरसठ का तीन गुना कर दो, तिरसठ का तीन गुना इज द राइट आंसर, तीन तिका नौ, आखिर में नौ इसी में है तो यही सही जवाब हो जाएगा, बात खत्म। One eighty nine is the right answer, solve ही नहीं करना। इसका बताओ इसमें क्या आएगा मेरे भाई अलग, इसमें क्या अलग आएगा, इसमें क्या अलग आएगा बताएं। उन्नीस सात सौ उनतीस, सत्रह थ्री फोर थ्री, सोलह दो सौ सोलह, अठारह तीन सौ चौबीस, क्या अलग होगा, अलग क्या होगा बताएं। क्लियर है, क्लियर है सब लोगों को, चलो बहुत बढ़िया। अब आपको अगर क्यूब या स्क्वायर याद है, साफ साफ दिख रहा है सर सात सौ उनतीस नौ का क्यूब है। अब नौ कैसे आएगा, इन नौ नंबरों का गुणा कर दो। ये सात का क्यूब है, सात कैसे आएगा, इन दोनों का गुणा कर दो। ये छह का क्यूब है, ये इन दोनों का गुणे से आ जाएगा। यहाँ पे आठ का क्यूब नहीं होता है, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है, यहाँ पे दे रखा है उस बंदे ने तीन सौ चौबीस जो अठारह का स्क्वायर है, तो यही अलग हो जाएगा। D is the right answer, D अलग हो जाएगा। इसका बताएं फिफ्टी नाइन, तेईस, फोर्टी टू, फोर्टी सेवन। अब देखो मैं पहले ही बोल दूं, सोचो दिमाग लगा के इसमें क्या बनेगा मेरे भाई, बहुत सिंपल लॉजिक है। आप लोगों को सबको दिख रहा है सर ये प्राइम नंबर है, ये प्राइम नंबर है, मतलब जो केवल खुद के पहाड़े से जाता है, ये भी प्राइम नंबर है। फिफ्टी टू अलग नंबर हो जाएगा क्योंकि ये इवन है, बाकी सारे प्राइम है, ठीक है ना, ये इवन है, बाकी सारे प्राइम है, खत्म कहानी। बहुत बढ़िया। इसका बताओ, टेकन को बोला गया है Z G P M V, orbit को क्या बोलेंगे? यहाँ पे मही जी, संदीप साहब, उमा जी, बीइंग सोशल जी, मनीपाल जी, सब लोगों का जवाब आया, बहुत शानदार, वेरी गुड। बताओ। हाँ निशा जी, डेली होती है बेटा, रात में साढ़े आठ बजे भी होती है एसएससी के लिए। टेकन को बोला जा रहा है Z G P M V, orbit को क्या बोलेगा एग्जामिनर ने ये पूछा है। ठीक है सर, तो ए का जेड, टी का जी अपोजिट है, के का पी, ई का बी, एम का एन, तो मतलब अपोजिट चल रहे हैं। तो आप पूरा सॉल्व नहीं करोगे, पूरा सॉल्व नहीं करोगे, सीधे यही वाला फर्स्ट टास्क पकड़ो। आर का अपोजिट आई आ रहा होगा तो ये गया, ये गया, और आई का अपोजिट आर आ रहा होगा तो आई आर आ रहा होगा, यहाँ पे एल हो जाएगा, और बी का अपोजिट बीच वाला पकड़ लो, वाई आ रहा होगा, तो C is the right answer, C बिल्कुल सही जवाब है, सी बिल्कुल सही जवाब है। इसका जवाब बताएं, आठ दो एक सौ छत्तीस, आठ चार नाइन्टी फोर, पांच नौ क्या बताएं, सोचो दिमाग लगाओ मेरे भाई। आठ दूनी सोलह होता है सर, एक सौ छत्तीस तो होता नहीं है, आठ चौक बत्तीस होता है सर, नाइन्टी फोर तो होता नहीं है। अब सर ये कैसे बन रहा है, कैसे करें? तो मेरे भाई आप लोगों को कुछ नहीं करना, सबसे बढ़िया है, बिल्कुल लॉजिक वही है, आठ दूनी सोलह, इन दोनों का स्क्वायर दे दिया है, छह का स्क्वायर छत्तीस, एक का स्क्वायर एक, आठ का चार से गुणा करो कितना होता है बत्तीस, वही मैं बोल रहा था, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, तो सेम इसी पैटर्न पे पांच नाम पैंतालीस, नौ का चार का स्क्वायर सोलह, पांच का स्क्वायर पच्चीस, सोलह पच्चीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, C is the right answer. ठीक है निशा जी, बिल्कुल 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 इसका लॉजिकल सीक्वेंस अरेंज कर दें, इसका लॉजिकल सीक्वेंस क्या होगा जल्दी से बताएं। यहां पे सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही आया है, सोलह पच्चीस द राइट आंसर पिछले वाले क्वेश्चन का। इसका लॉजिकल सीक्वेंस बताओ, इसका लॉजिकल सीक्वेंस क्या होगा। अब मेरे भाई सोचो, प्रैक्टिकल दिमाग लगाओ, प्रैक्टिकली पहले दिमाग लगाते हैं सर क्या क्या चीजें बनेंगी, क्या क्या चीजें नहीं बनेंगी। बीज है, पौधा है, फूल है, मिट्टी है, तो सारी कहानी मिट्टी से शुरू होगी, यानी कि तीसरे से शुरू होगी। फर्स्ट और लास्ट पकड़ो हमेशा, मिट्टी से शुरू होगी, ठीक है। अब छठे और पांचवें में से क्या आखिरी आएगा? पहले पत्ती आती है कि फूल आते हैं? तो सर पहले पत्ती आती है, फूल बाद में आते हैं या फल बाद में आते हैं, सॉरी फल बाद में आते हैं, फल बाद में आते हैं, तो लास्ट में पांचवा आ रहा होगा, तो यानी कि डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। फर्स्ट और लास्ट पकड़ो, हमेशा याद रखो। इसका बताओ, केन्या निबरोरी नॉर्वे क्या? केन्या निबोरी नॉर्वे क्या? तो ये राजधानी है, केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। नॉर्वे की क्या होगी? Oslo is the right answer. इसको याद रखना, एक लाइन का क्वेश्चन जीएस का बन गया आपका, Oslo is the right answer. इसका बताएं, अगला क्वेश्चन आपके सामने। बिहू एक बहुत ही फेमस डांस फॉर्म है असम का, रूफ कहाँ का डांस फॉर्म है? रूस कहाँ का डांस फॉर्म है? बिल्कुल राहुल चौरसिया जी ने सही जवाब बताया था, कीर्ति जी ने पूरा पूरा लॉजिक ही बता दिया था पुराने वाले क्वेश्चन का। यहाँ पे रूफ जो है वो कश्मीर का होगा, ध्यान रखिएगा कश्मीर का है। ये स्टैटिक जीए का आपका एक पार्ट है, तो आप लोगों को ये आसानी से याद रह सकता है, Kashmir is the right answer. इसका जवाब बताएं, 923 से 33 हुआ, 467 से क्या होगा? 923 से 33 हुआ, तो मैं सबको जोड़ दूं, 9 और 10 11 और 3 14 होता है सर, लेकिन और यहां पे तो एग्जामिनर 33 बोल रहा है, जोड़ने का हिसाब तो होगा नहीं। अब अब जोड़ने का हिसाब तो हो नहीं सकता, तो कुछ और सोचो। अब 33 हो रहा है, आपको करना क्या है? आपको इससे 33 ही तो बनाना है, यही तो आपका काम है। तो अगर आप सबको जोड़ो, नौ और नौ और दो ग्यारह, शुरुआत के दो नंबर जोड़ दो, केवल शुरुआत के दो नंबर, और पीछे वाले नंबर से गुणा कर दो तो 33 हो जाएगा। आपको 33 ही तो बनाना है कटपिट का कैसे भी। छह और चार को जोड़ो दस, दस का सात से गुणा करो सत्तर, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, seventy is the right answer. Clear है?
मेरे भाई ऑल के लिए, ऑल के लिए बाबू। अभी मैं अपने टेलीग्राम का, मेरे टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना, कुलदीप Mahendras reasoning टेलीग्राम का नाम होगा बेटा, कुलदीप Mahendras reasoning, ये टेलीग्राम का नाम है। उसमें आपने डाउट भी पूछ लेना और कोई बात पूछनी हो क्लासेस वगैरह से रिलेटेड तो वो भी बता दूंगा। अभी पढ़ाई करते हैं बस, ठीक है ना, अभी पढ़ाई करते हैं। इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं बताएं, नंबर ऑफ ट्राइंगल्स इसमें कितने हैं? देखो इधर गिनो पहले, सूखा सूखा गिनो पहले, सूखा सूखा गिनो, एक और दो तीन, एक सेकेंड। अब यहां पे देखो ये वाला एक और दो, ये भी तीन। अब पूरा बड़ा वाला गिनो, एक और दो, ये भी कितना, तीन। सेम पैटर्न यहां पे जाएगा, तीन तीन तीन, तो तीन और तीन छह और तीन नौ, नौ नौ अठारह, अठारह हो गए। अठारह मेरा ख्याल है पूरी क्लास को दिख गए होंगे, ठीक है ना। तीन और तीन छह और तीन नौ, तीन और तीन छह और तीन नौ, नौ नौ अठारह दिख गए होंगे। अब सेम इधर की तरफ जाएगी कहानी, ये तीन, ये भी तीन और ये भी तीन, तो यहां पे भी नौ बनेंगे। और सेम इधर भी जाएगी कहानी, ये तीन, ये तीन और ये भी तीन, तो ये भी आप लोगों के नौ बनाएंगे। तो यानी कि अठारह और अठारह कितने हो गए, छत्तीस हो गए। Thirty six is the right answer. छत्तीस बन रहे हैं बाबू, चालीस नहीं बनेंगे, छत्तीस बनेंगे। क्लियर है? तो I hope पूरी क्लास को समझ में आया होगा, छत्तीस बनेंगे। इसका बताएं, वेजिटेबल, टमाटो, फ्रूट्स, टमाटर, सब्जियां, फल, क्या अलग है? टमाटर, सब्जियां और फल अलग क्या है? मतलब अलग नहीं, सॉरी, मतलब वेन डायग्राम बनाना है। चलो, सारा टमाटर जो है वो सब्जी है, ऑल टमाटो इज वेजिटेबल्स, और फ्रूट्स अलग हैं, खत्म कहानी। B is the right answer, B होगा। छत्तीस दिख गए सब लोगों को फिर आने वाले क्वेश्चन में, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। इसका जवाब बताएं, टच। अच्छा ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसका लगभग लगभग लोगों का गलत हो जाता है, बहुत सारे लोगों का ये वाला क्वेश्चन गलत हो जाता है अगर ध्यान ना दो तो। टच करने से फीलिंग आती है, फील होता है। ग्रीट करने से क्या होता है? ग्रीट करने से क्या होगा? ग्रीट आप स्वीकारते हैं, ठीक है ना मेरे भाई, समझ करना। जब कोई आपको टच करता है तो आपको महसूस होता है, जब कोई आपको ग्रीट करता है तो आपको वो स्वीकार करते हैं। मतलब अगर मैंने आपको प्र-, प्र-, नमस्कार करा, ग्रीट का मतलब होता है नमस्कार, मैंने आपको नमस्कार करा तो आप उसे स्वीकार करोगे, ठीक है ना। वो मैनर की बात है, अच्छी बात है, मैनर नहीं कहलाएगा, वो स्वीकार करना कहलाएगा। ये चीज ध्यान रखना, ये चीज अलग होती है, इसको याद रखना, ठीक है ना, इसको याद रखना। कैंची, क्लॉथ, किससे क्या?
कैंची क्लॉथ किससे क्या? स्माइल तो होगा नहीं, स्माइल नहीं होगा, एक्नॉलेज होगा। बिल्कुल जी, आज जी का जवाब सही है, उदय जी का जवाब सही है, रश्मि सोनी जी का जवाब सही है, मही जी का जवाब सही है, मणिपाल जी का जवाब सही है, बहुत बढ़िया। कैंची कपड़े को काटती है, कच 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 कट। इसी तरह से कौन किसको अलग करता है, कौन किसको काटता है। पेन इंक को नहीं काटता, स्मोक रिमूव को नहीं काटता, फ्यूरेंस स्मोक को नहीं काटती, कील हथौड़े को नहीं काटता, रेजर शेव को काट देता है, बीज अलग हो जाएगा, रेजर शेव को काट देता है। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको पहले पढ़ो। ये देखो टाइमर मैं पूरा दे रहा हूं 20 सेकंड का, इसको बहुत बढ़िया, बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखो इसको क्या बोला गया, एक नंबर है जिसको टॉप से बॉटम तक घुमाया गया, यानी कि टॉप से बॉटम में घुमा दिया गया, हमने कहा ठीक है। और फिर उसके बाद क्या करा गया, फिर उस अब उसके बाद में फिर एक दूसरे से संख्या को बदल दिया गया, फिर एक दूसरे से संख्या को बदल दिया गया, तो उस कारण से क्या हुआ, 12 नंबर का अंतर आ गया, उस कारण से 12 नंबर का अंतर आ गया। तो बताओ वो संख्या क्या है। यहां पे कुछ लोग बोल रहे हो सी एन डी होगा, यहां पे कुछ लोग बोल रहे हो 86 होगा, देखते हैं नंबर क्या होगा। तो मेरे भाई इसको समझो, यहां पे ये क्वेश्चन बाई ऑप्शन होगा, बाई ऑप्शन होगा। अगर आप 20 को घुमाओगे मेरे भाई, ऊपर से नीचे तक घुमाने की बात हो रही है, तो 20 घूम के ऐसा बन जाएगा, यानी कि दो सीधा तो होगा नहीं। बताओ ऊपर से नीचे तक घुमाने की बात है, मतलब इसकी वाटर इमेज बनाओ, पहले वाटर इमेज बनाओ। दो की वाटर इमेज कैसी बनेगी सर, दो की वाटर इमेज तो ऐसी बनेगी टाके जैसी, तो यानी कि 20 तो हो नहीं सकता, 12 भी नहीं हो सकता क्योंकि 12 की भी वाटर इमेज ऐसी बनेगी, तो 12 भी गया। 86 की वाटर इमेज सोचते हैं कैसी बनेगी, ऊपर से नीचे, तो 8 आएगा और ये बन जाएगा 9। बोलो हाँ या ना, 9 बन जाएगी। 86 की वाटर इमेज कैसी बनेगी, 9, 9 बनेगी, सही है। अब उसके बाद में इन दोनों वैल्यू को इंटरचेंज कर दो तो कितना हो जाएगा, 98। 98 और 86 का अंतर कितना है, 12। तो रियल वैल्यू और जो वैल्यू बन के आई उन दोनों का अंतर कितना है, 12। तो यानी कि सही जवाब क्या हो जाएगा, 86 हो जाएगा। 86 is the right answer, C and D नहीं होगा। पहले एग्जामिनर ने बोला है इसकी वाटर इमेज बनाओ तो 89 बनी, फिर उसके बाद इंटरचेंज करो तो 98 हो गया, 90 और 8 और 86 का अंतर भी 12 है, तो बिल्कुल सही जवाब क्या होगा, 86 होगा बाबू। क्लियर है? इसमें बताएं कितनी स्ट्रेट लाइन है, इसमें स्ट्रेट लाइंस कितनी है, नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस यहां पे कितनी होंगी बताएं। सब लोगों का पत्ता कट गया पिछले वाले क्वेश्चन में, क्या 86 होगा, सीएनडी वालों की जय, गलत हो गया, राहुल चौरसिया जी बोल रहे हैं। देखो क्वेश्चन ही वो है, आप लोग यहाँ पे सीख रहे हो ना, तो गलत होने में कोई बुराई नहीं है। यहाँ पे स्ट्रेट लाइन गिनते हैं, एक डिब्बे में हमेशा याद रखना चार होती हैं, बेसिक बात है।
ये हो गई पांचवी, ये छह, ये सात, ये आठ, ये नौ और ये दस। तो दस है, ten is the right answer, दस है दस। बारह वालों की गलत हो गया, दस बिल्कुल सही जवाब हो गया। इसका लॉजिक सोच के बताओ मेरे भाई, इसका क्या होगा? बड़ा आसान क्वेश्चन, इसका लॉजिक क्या होगा? 43, 33, 21 किससे क्या रिलेशन है? सेम पैटर्न में किससे क्या रिलेशन है बताएँ? सेम पैटर्न में किससे क्या रिलेशन होगा? चार तिया बारह, तीन का तीन से गुणा कर दो तो नौ, दोनों को जोड़ दो इक्कीस हो रहा है। सेम पैटर्न, सात का एक से गुणा करूँगा सात आएगा, छह का जीरो से गुणा करूँगा तो मेरे भाई जीरो हो जाएगा, ये नहीं हो सकता। चार दुनी चार दुनी आठ, छह कम छह, आठ और छह अड़तालीस नहीं बनाता। नौ दुनी अठारह, ये तो सत्रह से ज़्यादा हो गया, तो यही होगा बस। सात का एक से गुणा सात, एक का छह से गुणा छह, दोनों को जोड़ दो तो तेरह बन रहा है। D is the right answer, D बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, डी होगा। क्लियर है? इसका जवाब बताएँ, इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं भाई मेरे? इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल बताने हैं, नंबर ऑफ ट्राइंगल इसमें कितने होंगे बताएँ, नंबर ऑफ ट्राइंगल इसमें कितने होंगे? टाइमर भाग रहा है, नंबर ऑफ ट्राइंगल बताएँ कितने होंगे इसमें। टाइमर बाबू खत्म, देखो देखो टाइमर बाबू खत्म। नंबर ऑफ ट्राइंगल की बात करते हैं। सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, जब भी एक नॉर्मल क्वेश्चन आता है, जब भी ये आता है, इसको याद रखना, ये बहुत ध्यान से समझा रहा हूं, इसको बहुत ध्यान से समझना। जब भी एक ट्राइंगल के अंदर ट्राइंगल गिनने की बात आए तो आँख बंद करके बोल देना, अंदर वाले की वैल्यू हमेशा चार की और बाहर बड़ा वाला एक का। मैंने क्या समझाया ध्यान से सुनना, अंदर वाले की वैल्यू चार की, बड़ा वाला एक का। कैसे? एक दो तीन चार और एक पूरा बड़ा पांच। तो मेरे भाई एक और बताओ, अगर मान लो मैंने इसके अंदर एक और बढ़ा दिया तो अभी अंदर वाले की वैल्यू कितने की हो जाएगी? चार की, तो चार चार के दो हो जाएँगे और एक बड़ा वाला हो जाएगा। तो इसमें कितने हो गए? नौ, नौ हो गए, ठीक है। नौ के बाद एक और दो। अब बहुत सारे बच्चों ने ये पढ़ा होगा कि एक और दो को जोड़ दो तो तीन हो जाता है, गलत नहीं पढ़ा, सही पढ़ा है, लेकिन ये तो ऑलरेडी नौ में काउंट हो गया ना, डबल तो काउंट करोगे नहीं, डबल तो काउंट करोगे नहीं, तो एक और दो कितना होगा? दो ही होगा। यहाँ पे भी दो ही होगा और यहाँ पे भी दो ही होगा, तो ये छः और बढ़ेंगे, और यहाँ पे भी दो दो के और बढ़ेंगे, मतलब छः और बढ़ेंगे, क्योंकि ये तो ऑलरेडी काउंट हो चुका है ना, केवल एक और दो काउंट होगा तो ये छः के और बढ़ेंगे। तो अब बारह और नौ इक्कीस is the right answer, twenty one बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन बिल्कुल सही जवाब सब लोगों का आ रहा है, बहुत बढ़िया। Twenty one is the right answer. इसमें कितने ट्राइंगल हैं बताएँ, नंबर ऑफ ट्राइंगल बताना है, इसमें कितने होंगे, नंबर ऑफ ट्राइंगल इसमें कितने होंगे बताएँ।
देखो टाइमर खत्म। आप लोगों को एक बात बहुत अच्छी तरह पता है, एक डिब्बे में कितने होते हैं? चार होते हैं, चार दूनी आठ। तो इसको गिन लो डिब्बे को, तो एक आठ आठ, और अगर मैं एक रेक्टेंगल की बात करूं तो इसमें सबको जोड़ देते हैं तो एक और दो तीन होते हैं, तो इसमें तीन, इसमें तीन और इसमें भी तीन, तो आठ ये सोलह और नौ, सोलह और नौ कितना हो गया? पच्चीस हो गया बाबू। पच्चीस तो सूखा सूखा दिख गया। पच्चीस के बाद में मिक्स वाला देखते हैं तो ये एक छब्बीस बनाएगा, ये एक सत्ताईस बनाएगा, ये छब्बीस का और ये सत्ताईस का, ये होगा अट्ठाईस का और ये आपका होगा किसका? उनतीस का। Twenty nine is the right answer, उनतीस बन रहे हैं यहाँ पे, सब लोगों का जवाब सही आया है, उनतीस वालों की जय, बहुत बढ़िया। इसका जवाब बताएं, इसका क्या होगा? इसका जवाब यहाँ पे क्या बनने वाला है मेरे भाई? अट्ठाईस नहीं उनतीस हैं, एक कम दिखा मही जी। इसका क्या होगा? ए के बी को ये बोला गया है, एल का नो क्या बोला जाएगा? सर आप तो बोलोगे सर ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है। पी की वैल्यू सोलह, सोलह का स्क्वायर है, के की वैल्यू ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर है और ए की वैल्यू एक, एक का स्क्वायर है। सेम कंडीशन, यानी कि स्क्वायर जो है पीछे वाले को पहले लिखा गया, तो पंद्रह के स्क्वायर, यहाँ पे पंद्रह का स्क्वायर पहले आएगा, दो सौ पच्चीस पहले आ रहा होगा, तो दो सौ पच्चीस पहले किसमें है? केवल बी में है। पूरा सॉल्व मत करना, निकाल के बच्चों वाली हरकत, B is the right answer, कहानी खत्म, ठीक है ना, B is the right answer. चलो इस क्वेश्चन को सोचो, टाइमर पूरा फिर से चालू कर दिया है, एक सेकंड मेरे भाई, चलो सोचो। चलो एक क्वेश्चन को एक काम ये करते हैं, इस क्वेश्चन को होमवर्क रखते हैं अपन लोग। ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क रहेगा, ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क रहेगा। ये मेरे टेलीग्राम का नाम है Kuldeep Mahendras reasoning, और क्लासेस के बारे में भी मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो सारी ज़रूरी जानकारियां यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूँ, दिक्कत नहीं है। मेरी क्लास रात में साढ़े आठ बजे चलती है एसएससी के लिए, रात को साढ़े आठ बजे चलती है मेरी क्लास एसएससी के लिए। ध्यान रखना, इस टाइम को सेट कर लेना। बहुत शानदार क्लास रहती है, डेली कुछ नया सीखते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन कराते हैं। ये मेरे टेलीग्राम का नाम है Kuldeep Mahendras reasoning. आप इसमें अपने डाउट पूछ सकते हो, ज़रूरी पीडीएफ के लिए, इंपॉर्टेंट notification के लिए, या कोई भी आपको पर्सनल बात पूछनी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। कोई भी एडमिशन से रिलेटेड डाउट हो या किसी भी तरह का डाउट हो तो आप मुझसे वहां पे पूछ सकते हो, क्योंकि मेरे पास और कोई सोर्स नहीं है आपसे बात करने का, मेरे पास केवल यही सोर्स है आपसे बात करने का। तो ये मेरा टेलीग्राम का नाम है जिसमें आप मुझसे अपने रिलेटेड कोई भी डाउट पूछ सकते हो, कुलदीप, फिर Mahendras और फिर reasoning, ठीक है बाबू। और अच्छा अगर लगे सेशन तो बिल्कुल अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा सभी लोग, अगर सेशन अच्छा लगे तो।
ठीक है, अब मिलते हैं कल नहीं बल्कि आज ही, कितने बजे, साढ़े आठ बजे शाम को, क्योंकि इसमें सारे क्वेश्चन बहुत यूनिक और बहुत बढ़िया होंगे आज की क्लास के। ठीक है, चलो जय हिंद जय भारत। ठीक है राहुल चौरसिया जी, चलो मेरे भाई, तो इस टेलीग्राम में जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा और सेशन को दबा के जरूर शेयर और लाइक करिएगा। तो मिलते हैं आज शाम साढ़े आठ बजे। ठीक है, चलो बिल्कुल रश्मि जी सही कह रही हैं। ठीक है, चलो टेक केयर मेरे भाई, बाय। ठीक है, मिलते।